Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है बंसकाठी और तुलईपंजी चावल के विषय में, और इन दोनों चावलों का संबंध पश्चिम बंगाल से है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले है बंसकाठी चावल। ये चावल सेला यानी पार बॉइल्ड चावल हैं, जिसमें बासमती की तरह ही लंबे दाने होते हैं। यह चावल पश्चिम बंगाल के मेदिनीपुर जिले के लंबे दाने वाले धान से प्राप्त किया जाता है। यहाँ देखिए, ये चावल बासमती की तरह ही लंबे दाने वाला होता है।
ये है बंसकाठी चावल और ये है बासमती चावल। ये दोनों आपको दिखने में एक जैसे ही प्रतीत हो रहे होंगे।
यह भी एक सुगंधित चावल है जो बहुत ही खिला खिला बनता है, इसलिए इस चावल को pulao और biryani के लिए उपयुक्त माना जाता है। एक कप चावल को बनाने के लिए आपको तीन कप पानी की आवश्यकता होती है। बंसकाठी चावल को पकाने से पहले यदि आप पंद्रह बीस मिनट के लिए पानी में भिगो दें तो चावल बहुत ही खिले खिले और अच्छे बनते हैं। यह चावल पश्चिम बंगाल के बाहर ऑनलाइन स्टोर्स में ही उपलब्ध है, जिसके एक किलो का दाम पिचहत्तर रुपए से शुरू हो जाता है।
आज का दूसरा चावल है तुलईपंजी चावल, जिसको भारत सरकार के जीआई विभाग द्वारा G I Tag मिला हुआ है। यह चावल एक मध्यम दाने वाला सुगंधित चावल है जो पश्चिम बंगाल के Dinajpur जिले में उगाया जाता है। तुला या तुलाशाली का अर्थ है सुगंधित और रुई के समान नरम। और इस चावल का उल्लेख शून्य पुराण में भी है, जिसको तेरह सौ ईस्वी में लिखा गया था। यह एक स्थानीय यानी कि नॉन हाइब्रिड किस्म का चावल है। इस चावल के विषय में एक कथा बहुत ही प्रचलित है। कहते हैं Dinajpur में एक निर्धन किसान वासुदेव था। एक दिन उसके घर अतिथिगण पहुंचे। क्योंकि किसान निर्धन था और उसके पास खाने पीने को कुछ नहीं था, तो उसने भगवान से मदद मांगी। अतिथियों ने उससे पानी ही मांगा। तभी अचानक आसपास के कच्चे घरों में आग लग गई और उस आग को किसान ने अपने पानी से बुझाया। आग बुझ गई, मगर आसपास के कच्चे मकान जलकर राख हो गए। अगले दिन सभी आसपास के किसान वासुदेव के घर खाने के लिए आ गए, क्योंकि उन्हें लगा वासुदेव के पास कोई देवीय शक्ति है। इस बार फिर वासुदेव ने सभी मेहमानों को पानी ही परोसा। भगवान भी इस निर्धन किसान के अतिथि भाव से प्रसन्न हो गए और देववाणी हुई और उसने पूछा, तुम्हें क्या चाहिए? तब वासुदेव ने कहा, हम भूखे हैं।
तब देववाणी ने उसे पानी को मिट्टी में डालने को कहा और कहा कि इससे सुगंधित चावल पैदा होंगे और लोग दूर दूर से इसकी सुगंध के लिए यहाँ आएंगे। और विश्वास कीजिए, ये चावल बहुत ही सुगंधित बनता है। तुलईपंजी चावल भी बहुत ही खिला खिला बनता है और इसका उपयोग इसलिए pulao और biryani में भी किया जाता है। यहाँ तो ये तुलईपंजी चावल कच्चे चावल हैं, मगर इसका सेला प्रकार भी बाजार में उपलब्ध है। यह तुलईपंजी चावल बंगाल से बाहर ऑनलाइन स्टोर में ही उपलब्ध है, जिसके एक किलो का दाम लगभग एक सौ पचहत्तर रुपये से शुरू हो जाता है।
ये Banskathi और Tulaipanji चावल दोनों ही अपने विशिष्ट सुगंध और स्वाद के लिए ही प्रचलित हैं।
और इस तुलईपंजी चावल को यदि आप कच्चा ही खाएंगे तो आप इसकी मिठास और सुगंध को महसूस कर पाएंगे। स्थानीय तौर पर आपके क्षेत्र में भी यदि कोई चावल प्रचलित है तो आप उसकी जानकारी हमारे साथ अवश्य साझा करें। और हम आशा करते हैं हमारी आज की जानकारी आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.